हे गाइस तो Samsung Galaxy S twenty one F E users के लिए One UI six point one का अपडेट आया एंड इसके अंदर हमें कोई भी AI features देखने को नहीं मिला। बट लास्ट वीडियो के अंदर मैंने आप लोगों को दिखाया था कि आप किस तरह से AI generated wallpaper feature का इस्तेमाल कर सकते हो। तो इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि आप किस तरह से Voice Interpreter feature का इस्तेमाल कर सकते हो। ये एक AI फीचर है जो कि Samsung ने One UI six point one के अंदर इंट्रोड्यूस किया है।
रियल टाइम इंटरप्रिटेशन, सपोज आप किसी के साथ बात कर रही हो, आप नॉर्मली हिंदी में बात कर रही हो, सामने वाले पर्सन इंग्लिश में बात कर रहा है, तो इस फीचर की मदद से रियल टाइम आपको ट्रांसलेट देखने को मिलेगा।
इसके लिए आपको सबसे पहले जाना होगा गूगल प्ले स्टोर में एंड यहाँ पे आपको गूगल एप्लीकेशन जो है इसे आप लोगों को सबसे पहले तो अपडेट कर लेना है। अगर आपके फोन में अपडेटेड नहीं है तो इस फीचर को सबसे पहले आपको अपडेट करना है एंड इसके बाद आपको एक और एप्लीकेशन डाउनलोड करना है जिसका नाम है एक्टिविटी लॉन्चर। ये एप्लीकेशन जैसे ही आपका डाउनलोड हो जाता है और गूगल भी अपडेट हो जाता है, आपको एक्टिविटी लॉन्चर को ओपन करना है एंड यहाँ पे आपको सिंपली सर्च करना है इंटरप्रेटर। तो इंटरप्रेटर लिखते ही गूगल के नीचे आपको ये इंटरप्रेटर वाला ऑप्शन मिलेगा। इस थ्री लाइंस के ऊपर टैप करके, सॉरी थ्री डॉट्स के ऊपर टैप करके क्रिएट शॉर्टकट आपको कर देना है। Then add, अब जैसे ही ऐड करोगे होम स्क्रीन के ऊपर एक शॉर्टकट आपका ऐड हो जाएगा। इस शॉर्टकट के ऊपर आपको टैप करना है, देन फिर से आपको ऐड करना है। देन जैसे ही आप वापस से होम स्क्रीन के ऊपर आओगे आपको यहाँ पे दो इंटरप्रेटर दिखेगा, लेकिन जिसके नीचे यहाँ पे गूगल का साइन है जी लिखा हुआ है। आपको मैं अगर थोड़ा सा जूम करके दिखाऊं तो ये जो जी है इसे आपको रखना है और इस वाले को आपको सिंपली हटा देना है, रिमूव कर देना है। बस आपके फोन में यहाँ पे इंटरप्रेटर वाला फीचर आ चुका है, इसके ऊपर आपको टैप करना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेगा, they speak and you speak. इस फीचर का मदद तभी होगा, सपोज मैं मुझे इंग्लिश नहीं आता, अगर मैं कभी किसी जगह पे जाता हूँ जहाँ पे उन सारे लोगों को हिंदी नहीं आता एंड मुझे इंग्लिश नहीं आता, तो देन ये फीचर काफी ज्यादा काम में आएगा। मैं हिंदी में बात करूंगा, ऑटोमेटिकली ये ट्रांसलेट होकर इंग्लिश में बता देगा एंड वो लोग जो बात करेंगे इंग्लिश में वो फिर ट्रांसलेट होकर हिंदी में आ जाएगा। तो इस तरह से ये फीचर काम करता है और इस तरह से आप अपने किसी भी फोन के अंदर Voice Interpreter feature का इस्तेमाल कर सकते हो। फर्क नहीं पड़ता आपके फोन में One UI six point one का अपडेट आया है नहीं आया है, बट ये एक बहुत ही कमाल का फीचर है। हाँ, मानता हूँ कि जो Samsung का फीचर है Voice Interpreter बिल्कुल सिमिलर है, बट ये गूगल का है जो एग्जैक्टली सेम तरीके से काम करता है। सो गाइज I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इसी बात पे वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। अगर आपके मन में और कोई भी डाउट्स है, क्वेरीज है तो नीचे मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। एंड ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखने के लिए i digital touch को भी सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.